Hello Friends, APNA KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं sem Aalu की बहुत ही टेस्टी सब्जी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। बिल्कुल मछली जैसा स्वाद लगेगा। इसका बनाने का तरीका मैं बिल्कुल आसान बताऊंगी, तो फ्रेंड्स वीडियो पूरा देखिएगा। अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं डेढ़ सौ ग्राम सेम ली हूँ। सेम को अच्छे से धो करके रख ली हूँ। तो कभी भी सब्जियों को काटे तो पहले धो करके ही काटे। धोने के बाद मैं अच्छे से सारा पानी सुखा ली हूँ। अब सेम के ऊपर हम लोग छोटा सा कट लगाएंगे ताकि सेम का जो रेशा होता है वो अच्छे से निकल जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही ईजिली इस तरह से जब हल्का सा कट लगा देंगे तो इनका रेशा बहुत ही ईजिली निकल जाएगा। तो दोनों तरफ हल्का हल्का इस तरह से कट लगा देंगे और रेशा इनका इस तरह से हल्के हाथों से खींचते जाएंगे तो निकल जाएगा। तो बाकी का भी सेम का रेशा इसी तरह से हम लोग एक एक करके लेते जाएंगे हाथों में और दोनों तरफ थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का कट लगाते जाएंगे और हल्के हाथों से खींचते जाएंगे। सारे सेम का रेशा बहुत ही ईजिली निकल जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, सारे सेम का रेशा हम निकाल लिए और आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो गया है सेम। अब हम इनको कट करेंगे। तो आप अपने हिसाब से इनको कट कर लें। मैं आधा आधा इंच के साइज़ में इनको कट कर रही हूँ। आप चाहे तो इससे भी छोटे साइज़ में कट कर सकते हैं या फिर एक सेम में दो टुकड़ा करके बड़ा साइज़ भी कट कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सारे सेम को हम कट कर लिए हैं। आप देख सकते हैं आधा आधा इंच के साइज़ में। दो मीडियम साइज़ का आलू ली हूँ। आलू को देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से कट कर ली हूँ मोटा मोटा। आलू और सेम आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको ज़रूरत हो। दो मीडियम साइज़ के प्याज लेंगे। प्याज को एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे और एक बड़ा साइज़ का टमाटर लेंगे। टमाटर को इस तरह से मोटा मोटा कट कर लेंगे। अब चलिए मसाले तैयार कर लेते हैं। मिक्सर ग्राइंडर के जार में डालेंगे दस छीली हुई लहसुन की कलियाँ, दो हरी मिर्च, दो छोटे टुकड़े अदरक के, एक छोटा चम्मच पीला सरसों। पीला सरसों के जगह पर आप काला सरसों भी ले सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच धनिया, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और मसालों को पीस करके एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मसाले पीस चुके हैं और एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार है। अब चूल्हे पर कढ़ाई रख देंगे और गैस ऑन कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम उसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच पचफोरन यानी पांच मसालों का मिश्रण। अगर बाई चांस पचफोरन नहीं है तो पचफोरन के जगह पर आप आधा छोटा चम्मच मेथी के दाने भी डाल सकते हैं। पचफोरन जब चटक जाएगा तब हम उसमें डालेंगे बारीक कटी हुई प्याज।
प्याज डालने के तुरंत बाद ही हम डाल देंगे कटे हुए आलू। अब आप सोच रहे होंगे कि प्याज और आलू दोनों को एक ही साथ क्यों डालें। आपके मन में यही सवाल चल रहा होगा कि प्याज को पहले फ्राई करके आलू को क्यों नहीं डाले। तो फ्रेंड्स, प्याज पहले ही तेल में डाल देने से प्याज जल जाएंगे, जो कि हमको इस सब्जी में प्याज ज़्यादा फ्राई नहीं चाहिए। प्याज के साथ ही आलू डाल देंगे तो आलू भी अच्छे से फ्राई हो जाएंगे और प्याज भी ज़्यादा नहीं जलेंगे, अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। क्योंकि प्याज का एक अलग ही मीठापन होता है जो इस सब्जी में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही टेस्टी सब्जी बनने वाली है। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और जब तक कि प्याज और आलू का कलर हल्का सा चेंज नहीं हो जाता, हल्का सा सुनहरा नहीं हो जाता, तब तक हम इनको फ्राई करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट तक हम सेम और आलू को मीडियम फ्लेम पर फ्राई किए और आप देख सकते हैं इनका कलर चेंज हो गया है, हल्का सा सुनहरा हो गया है। तब हम इसमें डाल देंगे कटी हुई सेम। अब हम sem आलू और प्याज को एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक इनको फ्राई करेंगे। तो इससे क्या फ़ायदा होगा, sem आलू और प्याज सभी का जो फ्लेवर है एक दूसरे में अच्छे से मिक्स भी हो जाएगा और हमारा टाइम भी बचेगा, बार-बार अलग-अलग फ्राई नहीं करना पड़ेगा। बहुत ही कम समय में सब्जी बन के रेडी होगी, बहुत ही स्वादिष्ट। देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं प्याज आलू सेम बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं। आलू तो फिफ्टी परसेंट फ्राई करते करते ही पक चुके हैं, तब हमको सब्जी बनाने में ज़्यादा टाइम अब नहीं लगने वाली है। अब हम डाल देंगे पीसे हुए मसाले जो हम लोग पीस करके रखे थे और मिक्सर ग्राइंडर के जार में थोड़ा सा पानी डाल करके धो लेंगे और डाल देंगे। साथ ही में डाल देंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितना आपको तीखा पसंद हो, कम या ज़्यादा। अब इन सभी चीज़ों के साथ ही डाल देंगे कटे हुए टमाटर और स्वाद अनुसार नमक। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे इस टाइम। लो फ्लेम पर सब्जी को ढक करके दस से बारह मिनट तक पकाएंगे और पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना इस सब्जी में, बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे। बीच-बीच में ढक्कन हटा हटा करके सब्जी को चलाते रहेंगे और चेक करते रहेंगे ताकि नीचे सब्जी जले नहीं। तो इस तरह से उलट पलट करते हुए सब्जी को पकाएंगे। देखिए फ्रेंड, दस से बारह मिनट तक हम टोटल सब्जी को पका लिए ढक करके और आप देख सकते हैं बहुत ही स्वादिष्ट, बिल्कुल मछली जैसा स्वाद वाला हमारी टेस्टी एंड डिलीशियस सेम और Aalu ki sabji बनके रेडी है। एक पीस आलू लेकर के हम लोग चेक कर लेते हैं आलू अच्छे से पके हैं कि नहीं। तो इस तरह से कांटे वाले चम्मच की हेल्प से दबा करके देख लें। ये देखिए फ्रेंड्स, आलू बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुके हैं। तब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती और धनिया की पत्ती को अच्छे से सब्जी में मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए ना, बहुत ही कम समय में हमारी टेस्टी एंड डिलीशियस, बहुत ही स्वादिष्ट, बिल्कुल मछली जैसा स्वाद वाली sem Aalu ki sabji बन के रेडी है। प्लीज़ इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें, बहुत ही टेस्टी बनेगा, बच्चे हो या बड़े सबको बहुत ही पसंद आएगा। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, अब हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें और मुझे बताएं कैसी बनी थी सब्जी। और ऐसी ही टेस्टी एंड डिलीशियस रेसिपी देखने और सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें और इस रेसिपी को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।